नमस्कार लाग गिरी में आपका स्वागत है और जो हमारी इंटर्व्यू शिंकला है उसमें आज हमारे साथ जुड़ रही है कलापीनी कोम कली जी स्क्रीन के दूसरे हिस्से में आप उनको देख सकते हैं भारतिय शास्त्रिय संगीत के कलाकारों में शशक्त नाम हैं साहित्य को संगीत के साहित्य को और उसके दूसरे आयामों को समझ कर बहुत अच्छी तरह आत्म साथ कर गाने वाली कलाकारों में हैं और जाहिर तोर पर आपका एक परिचे ये भी है कि आप पहान कलाकार पंडित कुमार गंधर्व जी की पुत्री हैं कलापनी दीदी बहुत-बहुत स्वागत है आपका बहुत शुक्रिया श्वेंट जी नंबे समय से हमारी बात्ची चल रही है लेकिन कुछ संयोग नहीं बन पाया था लेकिन आज मुझे बड़ी खुशी है कि आपके साथ में रूबलू होने का अवसर मुझे मिल रहा है हाँ कुछ संयोग ऐसा ये तो सही बात है कि संयोग था ऐसा लेकिन इंतजार का फल मीठा होता है बच्पन से सुनते आ रहे हैं तो आपसे बात करने का मौका मिलना और यह बहुत खास इंट्रिव्यू है मेरे लिए क्योंकि मैं बहुत इंतजार कर भी रहा था कि आपसे बा पत्रकार रहा हूं और खेल पत्रकार होने की वज़से प्रभाश जी के साथ थोड़ा सा काम करने का आवसर मिला सौभाग्य मिला तो फिर मतलब मुझे रहता है कुमार जी को समझने के लिए बहुत मजबूत दर्वाजा प्रभाश जी की तरफ से भी खुलता है तो बहुत पहले से जागते थे तो दीदी इस बाचीत में कुछ सवाल तो ऐसे होंगे जो निश्चित तोर पर आप जिनका जवाब अब तक कई सौ बार दे चुकी होंगी लेकिन कुछ नहे सवाल भी होंगे और कुछ बाचीत देखते हैं किस तरफ जाती है शुरुआत तो यहीं से क थी वो तो कहानी हम बाद में सुनेंगे लेकिन आपने आपको संगीत साधक बनना है आपको संगीत सीखना है आप संगीत के एक जो संसकार हैं उससे जुड़कर संगीत सीखेंगी यह सब किस उम्र में आपके अंदर डिवलप हुआ ऐसा एक विशिष्ट में आयू नहीं कह सकती है आपको कि इस उम्र में मुझे लगा और यहां से इस तारीक से इस तरह से कहना मेरे लिए थोड़ा मुश्किल होगा लेकिन ये बात सही है कि जब मैं बिडिल स्कूल में थी तब तक मुझे मैं कोई संगीत के प्रति कोई ऐसा गहरा लगाओ तो बिल्डिकुल भी नहीं था यह बात अलग है कि मिल्ड स्कूल में थी तब एक विशय था संगीत का और चित्रकला एक विशय था इस तरह कि दो तीन विशय अलग अलग रहते हैं नाटक के संदर्ग में भी विशय था तो उस समय मैंने संगीत संगीत में ले रखा था कि मुझे असा लगा कि चित्रकला से और नाटक से मुझे संगीत शाया थोड़ा सा असान होगा, ऐसा मुझे लगा, पता नहीं क्यों लगा, हलाकि उस समय तक मेरी ऐसी कोई बहुत रुची नहीं थी, जैसा कि मैंने कहा आप से, लेकिन हाँ, हलका हलका कुछ स्कूल में जो हम स्कूल में लेकिन उसके बाद में फिर से कुछ हंतराल निकल गया, और जब मैं हाल से कंट्री स्कूल में आई, तब से मैंने थोड़ा-थोड़ा मेरी मा शिमादी वसंद्राजी के पास में बैठ कर संगीत सीखना थोड़ा-थोड़ा शुरू किया, वो भी उनके आगना प तो मैं आके क्यों नहीं बैठती, तो क्यों नहीं सीखती, तो मैंने खूआ कि अरे यार मेरे पास बहुत पढ़ाईकत रहता है, बोज और मैं इसी में बहुत बयासतों हो, मुझे बार-बार इस तरह कि नावना सीखने का तुम बुछ कहो मन, तो वो कहती थी, अरे भी, परदिशे सिखाती थी, वो जब राग सिखाती थी अपने विद्यार्थियों को, तो वो मेरे कानों पर बात चड़ती चली गई, और धीरे धीरे मुझे से लगा कि हाँ, मैं शायद बुर्बुना सकती हूं, शायद मैं यह जो लोग आ रहे हैं, शायद इनसे भी शायद को लेकर कि हमने बच्पन से गाना शुरू कर दिया, हम जब साथ साल के थे गाना शुरू कर दिया, हम जब दस साल के थे, तो ऐसी मेरे साथ में कोई गतिविधी नहीं हुई, यह मैं आपको कहना चाहती हूं. अब जब उस बच्पन से सीधा हम कट्टू आते हैं आज की तारीख में, आज अगर आप अपने आपको एक थोड़ा सा जटिल प्रशन है, लेकिन अगर आज आप से कोई पूछे कि आप अपने आपको किस तरह के कलाकार के तोर पर परिभाशित करती हैं, कैसा कलाकार जो बहुत अनुशासित है, बिल्कुल उसकी दिंचर्या जो है वो एकदम फिक्स है और वो संगीत का रियास से लेके और मंच के जो नियम काईदे कानून होते हैं, उन सब का पालन करती है, एक ऐसी कलाकार है आप, या वो जो बच्पन में था कि हाँ, बहुत कोई क्रेज नही नहीं था, तो वो अभी, अभी कैसे परिभाशित किया जाया आपको, देखिए, आज मैं क्या हूँ, मुल्ध नहीं मादम, सच कहूं, यह सब आप लोग हैं, यह शुरूता लोग हैं, यह सुधी शुरूता लोग हैं, जो मेरे काने पर कुछ अनिश्व में लुब्ध हैं, कुछ अनिश्व में कुमार जी के संगीत पर लुब्ध हैं, कुछ अनिश्व में मेरे संगीत पर लुब्ध हैं, मेरा गाया हुआ उन्हें शायद पसंद आता है, या वो मेरे गाये में कुमार जी को कहीं न कहीं ढूनने की कोशिश करते हैं, जो वास्तों में गलत हैं, ले यह बिलकुल मैं अरदय की गहराई में जाके आपसे कहले हूँ, क्योंकि मैंने अपने चारों गोर माना कि मैं लुब्ध नहीं थी संगीत पर बच्पन से, माना कि मुझे बच्पन से संगीत का वैसा क्रेस नहीं था जिस तरह से एक चाहा होती है, कि मुझे गाना है, मुझे कुछ बनना है, मुझे संगीत का भी बनना है, यह बच्पन से माना कि मुझे में कोई ऐसी लुब्ध नहीं थी, लेकिन मैंने संगीत की उचाईयों को महसूस किया है, और यह समझ, यह एक द्रिष्ट कह लीजिए, यह हमारे माता-पिता की वज़े से, और खास करके, मेरी म वसंद्रा जी की वज़े से, हम बच्चों में यह बहुत अच्छे से हमको बता दिया गया था कि, तुम किस उचाई के आसपास जी रहे हो, इसका भान तुमें होना चाहिए, और चूंकि यह भान मुझे कुछ-कुछ अर्थों में शायद था, इसलिए मैं यह कह रही हूं क कि मैं उस संगीत की उचाई को मैं देख चुकी हूँ, मैं अन्यसूस कर चुकी हूँ, इसलिए मुझे नहीं रखता कि ता उम्र मैं इस विद्यार्थी देशा से अपने आपको कभी आगे कूँ, समझ भाऊं कि, यह बहुत विशेश बात मुझे अपने बारे में लगती है दूसरी बात यह कि माना कि आज मैं गा रही हूँ, यह सब सही है, लेकिन उसके पीछे एक बड़ा अंतराल मैंने इस तरह से भी गुझा रहा है कि मैं क्यों गाऊं, मैं गाऊं तो क्यों गाऊं, क्योंकि मेरे पिता कुमार जी, मसुद्रा जी मेरी मा, मेरे बड़े भाई मुकुल जी, और कुमार जी के सानिधी में आए हुए बहुत से शिश्च लोग, उनका मैंने इतना सुंदर संगीत हमेशा सुना है, कि मुझे हमेशा लगता था कि मैं क्यों हूँ, यह है ना इतना सारे मैं अभिव्यक्त करने की इच्छा होती है, और मुझे एक समय बाद ऐसा लगा, कि शायद मुझे स्वयल पर यदि अभिव्यक्त करने का आउसर मिले, तो मैं क्या करूँगी, तब मुझे लगा कि शायद मैं संगीत ही कर पाऊ, शायद संगीत ही एक ऐसी विधा है, जिसके माध्यम से मैं अपने आपको कही न कही शायद अभिव्यक्त कर पाऊ, तो इसलिए संगीत करना शुरू किया, तो दीदी, अगर माल लेते हैं एक सेकंड के लिए कि संगीत नहीं करती ही, तो क्या करती ही, कुछ था और दिमाग में, अब वास्तों में कहना मुश्किल है, ल लगाओ है, मतलब बहुत जबर्दस अटर्शन है हिमादय का, शायद मैं वही करती रह जाती, या मैं शायद शेफ बन जाती, या मैं अड्मिनिस्ट्रिट्यू बन जाती, कुछ भी हो सकता था, तो ये शेफ वाला तो मुझे, जी, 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 ये एक बात मुझे आपन बात मैं मानती हूँ, कि अनुशासित जीवन होना कलाकार के लिए बहुत आवश्यक चीज़ है, एक तरह से देखा जाए, तो हम बड़े पैमाने पर, जब हम कलाकार के बारे में बात करते हैं, समाने रूप से, तो मस्त मौला कलाकार है भई, जब मर्जी आए, जब गाना क एक, कहने के लिए ठीक है बात, और कुछ-कुछ कलाकार के बहुत आपने मस्त मौला थे, अपने मर्जी के मालिक थे, लेकिन जिस दौर में हम पैदा हुए हैं, जिस दौर में हम जी रहे हैं, वहाँ पर इस तरह की मस्त मौला हरकते करना उसीत नहीं जान पड़ता, ऐसा जो कि आज कला को हमें प्रोफिशन की रूप में देख रहे हैं यह केवल शौकिया तौर पर करने वाली चीज मेरे लिए अब नहीं है उसके साथ में आपको अनुशासन रखना ही पड़ेगा हम नहीं करें जब हम किताब पढ़ों हैं महाभारत मैं नहीं पढ़ने को लिया 5 साल तक महाभारत पढ़ पढ़ रही थी मुझे कोई bondage नहीं था, मेरा कोई profession नहीं है कि मैं महाभारत आपको दो महीने में पढ़के समाप्त कर दूँ, क्यों महीं वो मेरा शौक है, पढ़ना मेरा शौक है, लेकिन संगीत ये किवार अब शौक नहीं है मेरा, तो जो शौक की बात नहीं है, उसमें आपको अनुशास रखना ही पड़ेगा, वरना सारी चीजें हिल जाएंगे, अचा कुमार जी कितने discipline थे, आपको मतलब अगर इसी प्रश्न को थोड़ा और extend करें, एक कलाकार के तौर पर, कुमार जी जैसा व्यक्ति, इनसान के तौर पर भी, एक व्यक्ति के तौर पर भी, और इक कलाकार के तौर पर भी, मुझे नहीं लगता, इतना discipline कोई व्यक्ति, इतना अनुशासन बध कोई व्यक्ति मेरी नजर में अब तक आया होगा, कभी भी कुमार जी ने, अपना जो बनाया हुआ अनुशासन है, उसमें कभी भी कोता ही नहीं कि, समय पर उठना, ये बात अलग है, कि ज पर चूंकि एक तोर की तग्यत का भी मामला था, आपको मालूम है कि वो देवास आये ही इसलिए कि उनको स्वास्तिलाब लेना था, और उस वर जैसे भी नियमित भोजन, नियमित आराम, नियमित गाना, रियाज नहीं कहरें हुए, नियमित गाना मतलब गाना सिखाना, और नियमित मननचिंतन, हाला कि उसका कोई ऐसा नियम नहीं था, क्योंकि वो 24 घंटे उनके भीतर चलता रहता था, और वो मननचिंतन की प्रक्रिया करते हुए, जिस जिस चीजों का अनुशासन वो रख सकते थे, वो सौ प्रतिशन उसका पालन करते थे, इतना मेटिक्यूलेस इसली और्गनाइजड व्यक्ति, मैंने बहुत कम देखा है, बहुत कम ये मैं केवल इसलिए नहीं कह रही हूँ, कि वो मेरे पिता है, वो मेरे गुरु रहे हैं, ये एक त्रेस्त भाव से मैं एक दूरी पर जाकर जब मैं देखती हूँ, तब ही मैं आपसे यही बात नहीं बनती हैं, जो हाइपोथेटिकल कुष्चन है, आला कि आज की तारीक में, लेकिन नगर नहीं बनती हैं, तो आप हिमाले पर घूमना पसंद करती हैं, या शेफ बन जाती हैं, तो मुझे तो ऐसा लग रहा है कि ये दो चीज़े तो स्ट्रेट कुमार जी से ही आई है मतलब जिस तरह का उनका सौभाव था, और जैसा मैंने थोड़ी दर पहले जिक्र किया, मैं सुन रहा था, सोपान भया कह रहे थे कि उन्हें खाने का इतना शौक था कि खिचली भी इतने प्यार से खाके और उसकी इतनी तारीफ कर देते थे कि खिचली जैसी बेरंग और ब उनके गोलगपे ना का पाने की नाराजगी का किस्सा भी हमने सुना हुआ है, लेकिन मैं थोड़ा दूसरा सवाल पूच रहा हूँ, मैं ये पूछ रहे होगी, आपकी खाने पीने की आदते, आपको भी ऐसे नाराजगी होती है, क्या कि मुझे गोलगपे खाने को नहीं मि कि मैंने शुरुआए कि अपने जीवन में संगीत नहीं मैं लुद्द नहीं थी संगीत पर वह जो बच्पन का और युगा वस्था का एक युगा वस्था तो नहीं कौंगी कि शुरू का जो तो और है जिसमें कोलगप्पे और इमिली और चट्निया खाने की बहुत इच्छ वो उम्र के सातवे साल से का रहे थे, उमाजी तो कहते थे, कि महिया में उमर के दसवे साल में head of the family था, I was the main earning person of the family, तो ये बहुत बड़ा फरक है, और चुकि उम्र के नोबे साल से वो कॉंफरेंसे में गाना शुरू कर दिया था, तो स्वाभा वे के, और शिवें जी उस ज करनाटक का कंणडभाशी बच्चा, जो इलाबाद या बनारस या लखनव में जाकर रहें, तो उनके लिए बहुत एक अद्बुद चीज रही होगी, जिससे कि उनको वंचित होना पड़ा, एक तरह से, दिशित रूप से, तो वह उनके लिए बहुत बात ही, आज मैं जरूर ये कहूंगी, कि मैं आनन तो जरूर लेती हूं इन सब चीजों का, मैं ये नहीं कहूंगी, कि मैं आनन नहीं लेती, लेकिन हाँ, सोच समझ कर, कि भई, नहीं, अब आने वाले 10 दिनों बाद, 15 दिनों बाद ये आपको 10 दिनों आपको कहीं कुछ कमिट्मेंट है, तो ये इतनी धिलाई अब नहीं चेले, एक सवाल और पूछना जरूरी है, जिसका जवाब आपने पहले कई बार दिया हुआ है, जब हम कुमार जी के बच्पन में की बात करते हैं, तो हमको ये जानना बहुत जरूरी है, कि वो जो उनक सब्सक्राइबर से नाम पड़ा, और चुकि किस्सा जानते हुए भी आपके मुझ से सुनने में शायद ज्यादा आनन्द आएगा, तो इसलिए गुजारिश करूँगा कि वो जरूर बताएं हमारे जो सब्सक्राइबर से उनके लिए, जरूर जरूर, ये क्योंकि एक होग अधिस में कुमार जी जग दस वक्ष के थे तब इलावाद कॉंफरेंस में नौ साल के थे तब बल्की दाना हुआ था और उसकी बाद में 1935 में हो कलकता के और इंडिया मेंजी कॉंफरेंस में उन्दूगाने के लिए अमंतरन मिला तब शोताओं में उस जमाने के बहुत बड़े कलाकार जैसे कुंदनलाज सहिगल जी पयास खासाब जी ओगरना ठाकुर जी विनागरा पटवरदन जी हाफिजनी खासाब इस तरह के बहुत बड़े-बड़े लोग उपस्दित थे सबको बहुत प्यार आता था उनके उबर क्योंकि सब जगे बहुत उस समय चर्चाएं थी कि एक कंणडभाशी बचाया है और जो बहुत सुंदर गाता है जो रहमत खासाब के गाने भी बहुत सुंदर गाता है इस तरह से तो मंच पर उसमें दो सिटिंग्स होा करती थी कभी भी कलाकार की कोई एक सिटिंग नहीं होती थी जिस तरह से आज बड़े शेहरों में तो पैतालीस मिनटे की सिटिंग को मत्तब पूरी महफिल मान लिया जाता है उस समय ऐसा नहीं होता था किसी भी कलाकार को गम से कम दो पुपस्तित रहते थे तो कुमार जी की पहली सेटिंग जब हुई तब लोगों ने खुश होकर चांडी के सोने के तंगे बिल्ले उनके उपर निचावर कर दी और चुकी छोटे बहुत थे कुमार जी खुशी की वज़े से उन्होंने वो सारे तंगे स्टेज के उपर से एकत्र करना शुरू कर दिया तब फयास खासाब मंच पर गए और उन्होंने माईख हाथ पे गिया और उन्होंने कुमार जी से कहा कि बेटा तुमने बहुत लाजवाब गाया और उन्होंने का कि मेरे पास कोई जागीर नहीं है लेकिन यदि मेरे पास कोई जागीर होती त और ऐसा कहके उन्होंने अपने सर की जो टोपी है को कुमाजी के सर पर उस दिन ड्रग दी तो ये मेरी दृष्टी से बहुत एक सुन्दर घटना है कि उस जमाने में टोपी एक दूसरे के सर पर रखना इसका माइना बहुत समझते थे लोग अब आज तो बहुत टोपी निका तो ये एक बहुत सुन्दर घटना मैं इसे बांती हूँ जिसकी वजह से बड़े-बड़े संगीत कलाकारों के बीच में भी कुमार्ची के प्रती एक बहुत आदर का भाव आ गया जिसकी वजह से वो जहां से सुनने लगी है और में का संगी ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें जरूर बताएं इस वीडियो के कॉमेंट बॉक्स में जाएं और अपनी राये रखें इसके अलावा रागगिरी को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस करें जिससे जब भी हम कोई नया वीडियो लेकर आएंग आपके पास जानकारी यानि नोटिफिकेशन पहुँच जाएगा आप वक्त हो तो तुरन देखें नहीं तो बाद में भी इस वीडियो को देख सकते हैं हम आपको बता दें कि रागगिरी भारतिय शास्त्रिय संगीत के बारे में जागरूपता पहलाने का एक मंच है जो ए पूटे बच्चों के लिए खास तोर पर ये मुहीम चला रहे हैं जिसका टाइटिल है सुनेंगे तभी तो सीखेंगे